आज भारत बन इसकी इसी मोर्चा के तत्वदान में हम सभी कुनकुरी ब्लाग के यहां एकत्रित हैं इसका करम में उपस्थित हमारे जर्बत पंचैत की अध्यक स्रिमती अज्रामीन जी लगर बन्चैत की अध्यक आधरने स्रिक आजम कपो जी अधरने स्री अभिरंद घर्भों जी अधरने स्रिक तलिस्ता तेर्गी जी राजकुमारी लगणा जी यहां उपस्थित सम्मानिय मंचाशी गण और धूर्द राज से आए हुए सभी मैं आधरने माता पिता भाई वह यहां युवा शातिगर और शात में यहां पत्रकार अधरने स्री सागर योशी जी अधरने स्री संतोष जोद्री जी और पुलिश्वर्शासर सबस्थे पहले को हम सभी को यह समझना है कि भारत बंद अज यो है और हम लोग यहां क्यों एकत्रित हुए जैसे हमारे पूर्व वक्ताओं ने बताया अपने वक्तव्या में लगबग लगबग आप सभी इसमस्थ होंगे उटो जादो शिक्षित बनो और अपने हग अधिकार को समझो जब तक हम अपने अधिकार और हग को नहीं जानेंगे लड़े कैसे लड़ेंगे मानिये सुप्रिम कोड के दोवरा इस्ती इस्ती अलक्षर में क्रिमिक आन किया है कोड़े के धीतर कोड़े हम समी इते हैं यहां कुई उराव अधिवशी नहीं है यहां कोई गोंबस अधिवशी नहीं है यहां आधिवशी में काई सारी जातिया हैं जैसे कवल है उराव है क्या सभी शंपन हो रहे हैं आज यहां से हमारी स्कुल्पुरी विधान सबसे हमारे कमर समात से विदायक बनके आज हमारे चत्थिस गर के मुख्या बने हैं आदरने श्री मुख्यमंत्री विस्मी दोर सही जी क्या उनके आगए बढ़ जाने से पूरा उनका समास सम्कुन हो जाएगा क्या हो जाएगा कि नहीं होगा हमें नहीं चाहिए हमारे अरक्षन में क्रिमिलेर वर्गी करण पोटे बेगोता जैसे था वो ठीक है हम चाहते है कि आप जातीगत आरक्षन लगे जिनकी जितने भाग जागने की आउसकता है, एक सुरू से आज तक सड़ेंतर होते आ रहा है, हमें आपस में जाती धरम के नाम से लड़वाया जा रहा है, और कहीं ने कहीं, जो हमारे सविधान के दुवारा, जो हमें अधिकार प्रत है, उसकी हनंद करने की कोशिस की जा रही है, हमारा देश एक लोकतांत्रिक देश है, जो सविधान से चलता है, आप हम भोतेते हैं, तो सरकार बनती है, और सरकार हमारे हित के लिए होती है, ना कि हमारे हितों को शमाप करने के लिए, इस बात को गौर करने की आउसकता है साथियों, आज हमें संगतित होने की आउसकता है, एकता को समझने की आउसकता है, आप दल्बना कीजिए, हमारे पूरवज उस समय ना सिक्षा थी, ना रोजगार था, भुक्मारी था, ऐसे विसंपरस्थिती में, हमें पढ़ा लिखा के इस मुकाम तक यहां तक हमें लाए हैं, और आज हम सभी आदिवासी जाती धर्म के नाम पे लड़ रहे हैं, आपस में भूट है, कहां से बचा पाएंगे हम हमारी आदिकारों को, मैं कहना चाहता हूँ, आप सभी जागरू को यह, समाज को सिक्षित कीजिए, सब दे समाज की ओर ले चलिए, क्योंकि हमें, हम सभी का, हमारे अपने पर्दी हमारे परिवार के पर्दी हमारे समात के पर्दी हमारे देश के पर्दी जिम्मेदारियां है सब जिम्मेदारियों को हमें इमांदारी से निभाने की आँ सकता है चाथियों तब जाके है कभी सफल हो पाएंगे हम अब याद कीजिए हमारी पूर्वजों को कितना स्वंगर्श किये हैं कितने मेहनती थे, कितने इमानदार थे और एक्ता की महत्वगू समस्त्य थे आज जो लड़े लड़ने आप सही अपने काम का छोड़ के आये हैं यह बहुती अच्छी कुशी की बात है अब यह अपने अधिकार और हग की लड़ाई के लिए कोई नीमंतरगी आउसकता नहीं होनी चाहिए जैसे पता चला तो अब हम सभी को आजाना चाहिए कूप बढ़ना चाहिए और हम लोग कंतर में विश्वास करते हैं आज केंदर में मोटी सरकार है हम मोली सरकार से बुजारिश करना चाहेंगे कच्छ है भी कच्छ है कुछ भी कानून बनता है संसर्थ में पारिक होता है पक भी बच्च में विचर भी मर्स होता है उसके बाद में लागू होता है हम भ्रक्तन को मांते हैं मैं कहना चाहूं आप स्वावी जाद यहेंगे जहां भी आउसकता परे हमें जटके खड़े होने होना है लड़ाई लंबी होगी मुझे पता है जहां तक हो सके हम लड़ेंगे पूबी होगी आने वाली हमारी धुडी को हम उनके लिए लड़े लगर रहे हम अने लिए लड़े हैं हमारे समा़ कि Лड़े हमारे आदिवाशियों के लए लड़े हमारे इसी समा़ के लड़ रहे आदु में आप स्भी सी इतने संख्या में आए श्रवी को बहुत बहुत धन्यावाद देता हूँ और एक्ता की मत्वा को समझेगा, हमें संगटित रहना है, एक्ता में रहना है, कभी इस तरह का समझ्या आती है, हम एक होके लड़ेंगे, तो मुझे लगता है नीचित तौर के हम शपल होके, मैं इनी सब्दों के साथ अप अपनी बातों को समाप करता हूँ, तन्यावाद जयद, जयद, श्रवाद